हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दुनिया में वॉर हो और यूएस का नाम वहां पर ना आए, ऐसा हो नहीं सकता है। यूएसए Israel को वेपन भी दे रहा है, पैसे भी दे रहा है और साथ में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में सीज फायर को लेकर प्रपोजल भी ला रहा है। कहने का मतलब है कि ये आपको खाना भी खिला रहा है, ऊपर से ये आपको मार भी रहा है। अब क्योंकि Israel और हमास के बीच में जो जंग है वो लगभग छह महीना से चल रहा है और अब जिस तरीके से Israel कॉमन सिविलियंस को टारगेट कर रहा है, ये कहीं ना कहीं अब विजिबल है। और कल तक वैसे देश जो Israel को सपोर्ट कर रहे थे वो अब बहुत ही मुखर तरीके से Israel को अपोज कर रहे हैं और बहुत ही खुले शब्दों में कह रहे हैं कि जो Israel कर रहा है वो बहुत ही गलत है। और ठीक इससे अलग रशिया और यूक्रेन भी ऑलरेडी वॉर में है, तो कहीं ना कहीं जो ग्लोबल टेंशन है वो बढ़ता हुआ दिख रहा है। और उसके बाद इसी साल यूएस में इलेक्शन भी है, जहां पे जो बाइडेन को ये दिखाना है कि वो काफी रिस्पॉन्सिबल आदमी है और एज एन यूएस भी उनको ये दिखाना है कि यूएस देश भी काफी रिस्पॉन्सिबल है। इन्हीं सब चीजों को देखते हुए हम कह सकते हैं कि शायद पहली बार प्रेसिडेंट बाइडेन नेतन्याहू को प्रेशराइज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वो सीज फायर जल्द से जल्द करें। इस वीडियो में हम इन्हीं सब के ऊपर बात करने वाले हैं और हम जानेंगे कि किस तरीके से प्रेसिडेंट बाइडेन के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है कि इस वॉर को वो जल्द से जल्द रोकें। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं वैसे वैसे यूएस के ऊपर ये प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है कि वो बेंजामिन नेतन्याहू को कहें कि आप वॉर को जल्द से जल्द रोकें। इसी में क्या होता है कि इसी महीने के एक तारीख को World Central Kitchen, जो कि एक एनजीओ है और ये लोग वहां पे खाना खिलाते हैं उस एरियाज में जहां पे खाना मिलना काफी मुश्किल है, तो इनके जो Aid Workers होते हैं वो Gaza में जाते हैं और वहां के लोगों को खाना खिलाते हैं। लेकिन ऐसा देखा गया है कि जो Israel के जो डिफेंस फोर्सेस है वो बहुत ही targeted तरीके से इनके कॉन्वॉय पे या इनके गाड़ी पे वो अटैक करते हैं। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि World Central Kitchen के सात Aid Workers इस अटैक में मारे जाते हैं। और जैसे ही ये न्यूज पब्लिक में आता है, चाहे वो किसी भी देश के हो, वो काफी इस चीज को कंडेम करते हैं। एज अ रिजल्ट ये होता है कि बेंजामिन नेतन्याहू के ऊपर भी काफी प्रेशर क्रिएट किया जाता है, बाइडेन के ऊपर भी काफी प्रेशर क्रिएट किया जाता है और बहुत हद तक यूएस में और Israel दोनों देशों में जो लोग हैं वो बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिए हैं। हमें ऐसा लग सकता है कि बेंजामिन नेतन्याहू Israel के प्राइम मिनिस्टर हैं तो पूरा का पूरा जो Israel है वो बेंजामिन नेतन्याहू के साथ ही है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनका जो ओवर एग्रेसिव पॉलिसी है कहीं ना कहीं जो कॉमन इजरायलीज हैं ये उनके लिए मुश्किल क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि World Central Kitchen में जो लोग थे यानी कि जो Aid Workers थे वो अलग-अलग देशों के थे, तो इसलिए भी Israel के ऊपर जो प्रेशर है वो अलग-अलग देशों से आ रहे हैं। इसमें जो Aid Workers थे वो Australia के थे, Poland के थे, United Kingdom के थे, कनाडा के थे, पैलेस्टीन के भी थे। और क्योंकि ये एनजीओ है और इनका जो काम है वो काफ़ी अच्छा काम है और ये सिर्फ पैलेस्टीन में ही खाना नहीं खिलाते हैं बल्कि ये पूरे दुनिया को कवर करते हैं और इनका बाकायदा रिस्पेक्ट भी काफ़ी है। और इनके द्वारा ही स्टेटमेंट रिलीज करके ये बताया गया है कि जिस तरीके से Israel के डिफेंस फोर्सेस ने इन पे अटैक किया वो काफ़ी targeted तरीके से अटैक था। कहने का मतलब है कि वो प्लान तरीके से अटैक किया गया idf के द्वारा। अब वैसे तो हम सभी को पता है कि चाहे वो यूएस है चाहे वो Israel है, उनका जो टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो World Central Kitchen के जो एम्प्लॉयज़ थे या जो Aid Workers थे, ये लोग दो आर्मर्ड व्हीकल्स में ट्रैवल कर रहे थे, जहां जिसमें कि गाड़ी में प्रॉपर लोगो लगा हुआ था और बहुत ही अच्छे तरीके से हम कह सकते हैं कि Israel के जो डिफेंस फोर्सेस है उनसे कोऑर्डिनेट करके ये मूवमेंट कर रहे थे। लेकिन उसके बावजूद भी इनके गाड़ी को टारगेट बनाया गया। एज ए रिजल्ट ये होता है कि सात Aid Workers इसमें मारे जाते हैं। और बाकायदा World Central Kitchen के जो एग्जीक्यूटिव हैं उनके द्वारा ये कहा जाता है कि जो सिचुएशन हो रखा है Gaza में वो काफी भयानक सिचुएशन हो रखा है और ये जो अटैक हुआ है इनके कॉन्वॉय पे, ये सिर्फ इनके कॉन्वॉय पे अटैक नहीं हुआ बल्कि ये पूरा का पूरा जो इंसानियत है उसको शर्मसार करता है, उस पे अटैक हुआ है। तो ये सब शब्द अपने आप में काफी कड़े शब्द होते हैं जिसका कि असर है वो दिखना शुरू हो गया है। वैसे तो चाहे बीबीसी हो गया या सीएनएन हो गया, ये बढ़ चढ़कर वेस्ट के कंट्रीज के एजेंडा को दिखाते हैं, लेकिन यहाँ पे इनके इन्वेस्टिगेशन में ये साफ-साफ मालूम पड़ रहा है कि जो Israel के डिफेंस फोर्सेस के द्वारा जो वार्निंग इशू किया जाता है या उनके द्वारा जो बताया जाता है वो इंफॉर्मेशन काफी कॉन्फ्लिक्टिंग होता है। कहने का मतलब है कि अगर वो कहते हैं कि आप लोगों को ईस्ट की तरफ जाना है तो जब लोग ईस्ट की तरफ जाते हैं तो बॉम्बिंग उसी साइड पे कर दिया जाता है। और ये बाकायदा अगर आप ये आर्टिकल पढ़ेंगे तो आपको खुद से मालूम पड़ जाएगा। हमास तक तो वॉर सही था, लेकिन अब जिस तरीके से कॉन्फ्लिक्टिंग इंफॉर्मेशन दे के Israeli Defence Forces अटैक कर रहे हैं, ये चीज अब किसी को एक्सेप्टेबल नहीं है और खास करके वैसे देशों को जो कल तक Israel के साथ खड़े दिख रहे थे। अगर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जो प्रेसिडेंट बाइडेन के द्वारा जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं बस इसीलिए लिए जा रहे हैं क्योंकि 2024 में चुनाव है और कहीं ना कहीं इनको ये दिखाना है कि यूएसए एज एन कंट्री या ये खुद भी काफी रिस्पॉन्सिबल आदमी है। ये वही यूएस है जो बढ़ चढ़कर सपोर्ट कर रहा है Israel को, वेपन्स भी दे रहा, पैसे भी दे रहा और साथ में फिर प्रेस ब्रीफ करके ये भी कह रहा है कि आप सीज फायर कर दें। तो ये बताता है कि यूएस कितना बड़ा एक हिपोक्रेट देश है। बहुत सारे ऐसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुए हैं कि जब प्रेसिडेंट बाइडेन के पार्टी का जब कोई लीडर आके प्रेस ब्रीफ करता है तो वहां पे प्रेसिडेंट बाइडेन के जो द्वारा जो एक्शन या सपोर्ट किया जा रहा है Israel को, उसको लोग अपोज करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो मीडिया में भी हाईलाइट काफी हो रहा है और इससे कहीं ना कहीं जो बाइडेन है, जो उनका पॉलिटिकल पार्टी है, उसका भी जो क्रेडिबिलिटी है उसे भी लोग क्वेश्चन करना शुरू कर दिए हैं। इसी में बहुत सारे डिफेंस एनालिस्ट या हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से Israel के डिफेंस फोर्सेस यूएस के द्वारा ही मैन्युफैक्चर्ड वेपन्स को यूज कर रहा है, यूएसए को यूएसए को रिस्ट्रिक्शन इंपोज करना चाहिए Israel के ऊपर कि वो उन सब वेपन का कहाँ पे यूज करे और कैसे यूज करें। लेकिन फिर भी जिस तरीके से Israel को सपोर्ट किया जा रहा है यूएसए के द्वारा, शायद अगर कोई और देश होता तो उसके ऊपर इतने सारे सैंक्शंस लगा दिए गए होते कि आने वाले सौ सालों में भी वो देश कभी भी उन सब सैंक्शन से उभर नहीं पाता। जब आप ये सब न्यूज पढ़ेंगे और उसके बाद जब आप देखेंगे यहाँ पे Israel बढ़ चढ़कर ये कह रहा है कि उसे सेल्फ डिफेंस का हक है, तो अगर कल को व्लादिमीर पुतिन कहते हैं कि रशिया को सेल्फ डिफेंस का हक है, तो आप ये किस तरीके से आप डिनाई करेंगे कि जो व्लादिमीर पुतिन कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं? या कल को अगर ईरान ये कहता है कि वो न्यूक्लियर वेपन इसलिए बना रहा क्योंकि सेल्फ डिफेंस का उसे हक है, तो आप कैसे कहेंगे कि ईरान जो कह रहा, जो कर रहा, वो गलत कर रहा? और मल्टीपल ऐसे ओकेजन हुए हैं जहां पे Israel आउटसाइड Israel, चाहे वो सीरिया हो गया चाहे वो ईरान हो गया, वहां पे उन सब देशों के जो हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स होते हैं उसको टारगेट करता है और साथ में जो कॉमन सिविलियंस हैं वो भी मारे जाते हैं। और अपने सफाई में वो ये कहता है कि जिसके ऊपर अटैक किया गया था वो काफी targeted तरीके से अटैक किया गया था और वो Israel के लिए काफी खतरा था। तो आप देख सकते हैं कि जियोपॉलिटिक्स में अगर आपकी इकॉनमी मजबूत है, आपका डिफेंस अच्छा है, तो अगर आप कुछ गलत भी करते हैं तो दुनिया आपको क्रिटिसाइज करने से बचता है। और ये देखना काफी दिलचस्प होता है कि क्या प्रेसिडेंट बाइडेन सीज फायर करवा पाते हैं Israel और हमास के बीच में। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.